डियर ओप्पो, हम पाकिस्तानी इतने ज़्यादा भी बेवकूफ़ नहीं है कि आप चाइना में कुछ और लॉन्च करें, pakistan में कुछ और लॉन्च करें। ये ड्रामेबाजी बंद कीजिए। जो चाइना में लॉन्च कर रहे हैं वो सेम pakistan में भी लॉन्च कीजिए। दोस्तों बात की जाए Oppo Reno सीरीज़ की तो ओप्पो क्या करना चाह रहा है इस चीज़ की समझ तो नहीं आ रही। सबसे पहले ओप्पो अपनी Reno सीरीज़ चाइना में लॉन्च करता है, देन इंडिया में लॉन्च करता है, फिर काफ़ी इंतज़ार के बाद ये सीरीज़ pakistan में लॉन्च की जाती है। बट pakistan में आता क्या है दोस्तों, आपको Reno 6 तो याद होगा, Reno 5 को ही Reno 6 छाप कर लॉन्च कर दिया गया था। Reno 6 टोटली डिफरेंट था जो कि चाइना और जो कि इंडिया में लॉन्च किया गया था। सो चलिए देखते हैं कि Oppo Reno 7 pakistan में किस स्पेसिफिकेशन के साथ लॉन्च किया जाता है। और ये स्मार्टफोन इंडिया में लॉन्च कर दिया गया है, बट जो चाइना में लॉन्च किया गया था और जो इंडिया में लॉन्च किया गया है वो टोटली डिफरेंट है। तो चलिए देखते हैं कि पाकिस्तानी मार्केट में ये स्मार्टफोन आपको किस स्पेसिफिकेशन और कैसा देखने को मिलेगा। सो चलिए सबसे पहले बात करते हैं स्मार्टफोन के डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के बारे में। यह है Oppo Reno 7 जो कि चाइना में लॉन्च किया गया था, जो कि काफ़ी खूबसूरत डिज़ाइन के साथ आता था। जो चाइना में लॉन्च किया गया था उस स्मार्टफोन की जो साइड्स हैं वो आपको एल्यूमिनियम में बॉक्सी शेप में देखने को मिलती थी, जो कि इस स्मार्टफोन के लुक को काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत बनाती थी। बट जो इंडिया में लॉन्च किया गया उसकी जो साइड्स हैं वो आपको कर्व देखने को मिलती हैं, सेम जैसा कि आपको Reno 5 में देखने को मिली थी। और यही सेम डिज़ाइन आपको पाकिस्तानी मार्केट में भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर जो पाकिस्तानी ओप्पो लवर्स थे इंतज़ार कर रहे थे Oppo Reno 7 का कि उन स्मार्टफोन में आपको बॉक्सी शेप देखने को मिलेगी, एल्यूमिनियम की साइड्स देखने को मिलेंगी, काफ़ी हद तक आईफोन जैसा लुक देखने को मिलेगा। तो भाई ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला।
हम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। ओ भाई।
नेक्स्ट डिस्प्ले की स्पेसिफिकेशंस की बात की जाए तो ये स्पेसिफिकेशन आपको सेम देखने को मिलती है। इस बार भी स्मार्टफोन की फ्रंट साइड पर 6.4 इंचेस का सुपर एमोलेड डिस्प्ले लगाया गया, जिसमें आपको 90 हर्ट्ज का हाई Refresh Rate देखने को मिलता है। और ये सेम वही डिस्प्ले है जो कि आपको इससे पहले Reno 5 और Reno 6 में देखने को मिला था। इस बार भी आपको लेफ्ट हैंड साइड पर छोटा सा पंच होल देखने को मिलेगा, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलेगा। सो डिस्प्ले के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई भी चेंजिंग आपको नहीं देखने को मिला। Now let's talk about performance, जहां पर मेजर चेंजिंग की गई है। चाइना में जो लॉन्च किया गया था उस स्मार्टफोन में आपको स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर देखने को मिलता था, जबकि जो pakistan और जो इंडिया में लॉन्च किए जा रहे हैं उस स्मार्टफोन में आपको डायमेंसिटी 900 का चिपसेट देखने को मिलेगा। ओवरऑल ये जो प्रोसेसर है काफ़ी ज़बरदस्त है, इस प्रोसेसर की जो परफॉर्मेंस है वो भी काफ़ी ज़बरदस्त है। बट प्रॉब्लम ये है कि ओप्पो इसको काफ़ी हाई प्राइस सेगमेंट में लॉन्च कर रहा है। अगर आप इस प्रोसेसर के एन टू टू स्कोर्स कंपेयर करते हैं चाइना वाले वेरिएंट से, तो वहां पर आपको 1,40,000 के स्कोर्स का डिफरेंस देखने को मिलता है। तो इस चीज़ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको परफॉर्मेंस में कितना डिफरेंस देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर एक और चीज़ कि ये सेम प्रोसेसर आपको टेक्नो अपनी पोवा 5G में भी प्रोवाइड कर रहा है और वो स्मार्टफोन आपको 30,000 के अंदर देखने को मिल रहा है।
चलिए अब बात करते हैं स्मार्टफोन की कैमरा परफॉर्मेंस के बारे में। तो इस स्मार्टफोन की बैक साइड पर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है और इसमें आपको मेन सेंसर 64 मेगापिक्सल का देखने को मिलेगा, 8 मेगापिक्सल आपको अल्ट्रा वाइड एंगल देखने को मिलेगा और 2 मेगापिक्सल का आपको डेप्थ सेंसर देखने को मिलेगा। और फ्रंट साइड पर आपको पंच होल में 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। और इस स्मार्टफोन की जो कैमरा गेम है वो आपको काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिल रही है। और जैसा कि आपको पता है कि ओप्पो की जो रीनो सीरीज़ है इसकी जो कैमरा गेम है काफ़ी ज़बरदस्त होती है और सेम यही चीज़ आपको इस बार Oppo Reno 7 में भी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर जो कैमरा गेम है वो आपको काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिल जाएगी। और वीडियो एबिलिटी की बात की जाए तो इस स्मार्टफोन से आप 4K तक वीडियो बना सकते हैं फ्रंट एंड बैक साइड से। सो ओवरऑल जो कैमरा गेम है आपको काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिल जाए। बैटरी कॉम्बिनेशन की बात की जाए तो इस बार भी आपको 4500 mAh की बैटरी देखने को मिलेगी, जिसके साथ आपको अगेन 65 वॉट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिलेगी, जो कि काफ़ी तेज़ है और इस प्राइस सेगमेंट में दूसरी कंपनीज प्रोवाइड भी कर रही हैं। सो ओवरऑल यहाँ पर जो स्पेसिफिकेशन है वो आपको इतनी ज़्यादा एक्साइटेड नहीं देखने को मिलती। डियर ओप्पो, हम पाकिस्तानी इतने ज़्यादा भी बेवकूफ़ नहीं है कि आप चाइना में कुछ और लॉन्च करें, pakistan में कुछ और लॉन्च करें। ये ड्रामेबाजी बंद कीजिए। जो चाइना में लॉन्च कर रहे हैं वो सेम pakistan में भी लॉन्च कीजिए, क्योंकि यहाँ पर pakistan के जो ओप्पो लवर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं जो आप चाइना में लॉन्च करते हैं वो वाले स्मार्टफोन के लिए। तो डियर ओप्पो, यहाँ पर मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि जो स्पेसिफिकेशन, जो डिज़ाइन आप ग्लोबली या चाइना में लॉन्च कर रहे हैं, सेम वही स्पेसिफिकेशन और डिज़ाइन pakistan में भी लॉन्च किए जाएं, क्योंकि ऑलरेडी pakistan में ओप्पो लवर्स काफ़ी ज़्यादा हैं। सो आपके क्या ओपिनियन है और Oppo Reno 7 के रिलेटेड नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।